दोस्तों, सब्सक्राइब बटन को दबा दें और घंटे की आकार के बेल घंटी को भी दबा दें ताकि हमारे नए वीडियो आपको लगातार मिलते रहें।
नमस्कार दोस्तों, dharam rahasya चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज एक बार फिर से दर्शकों के प्रश्न और उत्तर श्रृंखला लेकर के हाजिर हुआ हूं और आज हम लोग बात करेंगे विशेष प्रकार के चार प्रश्नों के बारे में जो कि रोमिन राज वज्राचार्य जी ने पूछे हैं। वो अभी तक अपनी जो है साधना है और उससे संबंधित जो है वीडियो बनाने के लिए पत्र भेजा करते हैं। आज उन्होंने जो है कुछ प्रश्न पूछे हैं जिनका जवाब मैं देने की कोशिश करूंगा। तो चलिए आइए पढ़ते हैं उनके पत्र को और जानने की कोशिश करते हैं कि कौन से वो चार प्रश्न हैं जो सभी के लिए उपयोगी होंगे। हेलो एवरीवन, हाय दोस्तों, नमस्कार गुरुजी, मैं रोमन राज वज्राचार्य आज आपसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूं। गुरुजी मेरे पास चार प्रश्न हैं और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि किसी भी तरह से मुझे वेडनेसडे तक इन चार प्रश्नों के उत्तर दे दीजिएगा। गुरुजी इसका साथ ही मैं ये भी बताना चाहता हूं कि गुरुजी कि आप मुझे जीमेल पे रिप्लाई सेंड मत कीजिएगा गुरुजी, बल्कि इन चार प्रश्नों के वीडियो बना करके पोस्ट कर दीजिएगा और पब्लिश कर दीजिएगा, क्योंकि जिन लोगों के मन में यह सवाल है और जिज्ञासा है उन सबको भी आपके वीडियो के द्वारा आंसर मिल जाएगा और उनकी भी जिज्ञासा शांत हो जाएगी। बिल्कुल मेरी तरह। ओके गुरुजी, तो चार प्रश्न इस प्रकार से हैं। पहला गुरुजी कि आज से लगभग एक साल पहले आपने खैट पर्वत की जानकारी हमको सबको दी थी, जिसमें आपने एक केदार नाम के व्यक्ति की अप्सरा साधना के बारे में बताया था जो ऐश्वर्य अप्सरा की साधना करता है और ऐश्वर्य अप्सरा साक्षात एक साल में उसको पत्नी के रूप में प्राप्त हो जाती है। गुरुजी अगर ऐश्वर्य अप्सरा खैट पर्वत में है तो क्या हम ऐश्वर्य अप्सरा की साधना करके उसकी Pratyaksh Siddhi को प्राप्त कर सकते हैं? दूसरा सवाल है गुरुजी, आपने गुलफाम परी के बारे में भी बहुत कोई अच्छी जानकारी दी थी। मेरा सवाल यह है कि क्या गुलफाम परी के मंत्र को 40 दिन, 41 दिन, 42 दिन या फिर 4 महीने तक किया जा सकता है? क्योंकि 8 दिन 786 माला कंप्लीट करना बहुत ही मुश्किल है गुरुजी, कम से कम 8 से 9 घंटे रोज लग जाएंगे गुरुजी। प्लीज बताइए क्या अपने तरीके से इस तरह से किया जा सकता है क्या गुरुजी? तीसरा सवाल है गुरुजी, क्या Ratipriya Yakshini ki sadhana भी लंबे समय तक किया जा सकता है अगर कोई Ratipriya Yakshini को प्रत्यक्ष करना चाहता है तो? गुरुजी अगर मुझे कामदेव के मंत्र से किसी भी अप्सरा को आकर्षित करना है और मैं कामदेव के मूल मंत्र क्लीम कामदेवाय नमः का जाप कर रहा हूं तो कम से कम मुझे कितनी संख्या में जाप करना चाहिए? जैसे कि 1,25,000, 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख, 8 लाख, 9 लाख, 10 लाख, 12 लाख, गुरुजी कितना करना होगा जाप? तो ये उनके प्रश्न है।
अब तो चलिए सबसे पहले पहले प्रश्न से आपका जो है आपकी जिज्ञासा को शांत करते हैं। तो सबसे पहले जो खैट पर्वत की बात है, देखिए खैट पर्वत जो है वो आज भी अक्षरियों के लिए या कहिए कि अप्सराओं के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है। और मैं आपको एक गोपनीय बात बता दूं कि वहाँ के लिए एक जो है विशेष रूप से एक व्यक्ति हैं, उन्होंने मुझसे कई बार संपर्क करने की कोशिश की और वो उसी स्थान पर जाकर के साधना के लिए उन्होंने वहाँ के जो गांव के प्रधान होते हैं उनको मना लिया है। उनकी जो है बाकी समस्याएं भी हल हो चुकी हैं, जो मुकदमा वगैरह चल रहे थे वो भी सब क्लियर हो गए हैं। तो वो आप उस जगह पर जाकर के ही अपनी अप्सरा साधना करना चाहते हैं, यानी कि पहले व्यक्ति बन रहे हैं वो जो उस पर्वत पर जाकर के अप्सराओं को सिद्ध करना चाहता है। हालांकि उन वहाँ के जो लोग हैं उन्होंने उनको समझाया है कि हमारी जिम्मेदारी नहीं होगी, आप वहाँ जो माता दुर्गा का मंदिर है उसी में रह करके आप साधना कर सकते हैं, उपासना कर सकते हैं, लेकिन अपनी जान की और बाकी जो की जिम्मेदारी आपकी खुद की होगी। तो वो व्यक्ति वहां पे साधना करना चाह रहे हैं। तो कहने का मतलब ये है कि जैसे जो भी स्थान होते हैं गोपनीय स्थान, वहां पर साधनाओं का फल विशेष रूप से बढ़ जाता है, तो वहां पर सिद्धि प्राप्त की जा सकती है, ये बात निश्चित है। लेकिन सिद्धि इतनी आसानी से प्राप्त नहीं होती, सिद्धि के कई सारे चरण होते हैं। इसके अलावा आपकी होने वाली परीक्षा में आप किसी भी प्रकार से असफल ना हो, इस बात के लिए भी आपको हमेशा तैयार रहना चाहिए। और जहां तक ऐश्वर्य अप्सरा की बात है, ऐश्वर्य अप्सरा को जो है केदार ने सिद्ध किया था, तो आप कोई जरूरी नहीं कि आप ऐश्वर्य अप्सरा को ही वहां पर सिद्ध करें, कोई और भी अप्सरा वहां पर सिद्ध कर सकते हैं। जो भी अप्सरा आप सिद्ध करना चाहते हैं उसके ही मंत्रों का उच्चारण और साधना वहां पे करनी चाहिए। पूरी विधि विधान के साथ आप जाप कीजिए और आपको लगे रहना होगा काफी समय तक, तो आपको निश्चित रूप से सिद्धि प्राप्त हो सकती है। ऐसे दुर्लभ और गोपनीय स्थानों पर की गई साधनाओं का फल बहुत ही तीव्र होता है और हो सकता है कि अगर आपके भाग्य में ही साधना में सफलता लिखी नहीं है तो नहीं होगी, वरना हो जाती है। तो अप्सराएं भी तीन प्रकार से सिद्ध होती, मैंने आपको पहले भी बताया, अभी भी बता रहा हूँ कि हमेशा एक होता है आभासीय रूप में, एक होता है प्रत्यक्षीकरण के साथ में, जिसे आप सिर्फ देख सकते हैं और वो आपके साथ वार्तालाप वगैरह जो कुछ है वो कर लेती है। और तीसरा स्तर होता है जब वो साक्षात हो जाती है आपके साथ, यानी कि आप ही नहीं उसे देख सकते बल्कि पूरी दुनिया उसे देख सकती है। तो ये साधना के तीन स्तर होते हैं। ज्यादातर लोग पहले स्तर को जरूर प्राप्त कर लेते हैं, यानी कि आभासी रूप में शक्तियां आपके साथ रहना शुरू कर देती हैं और आपके काम करती रहती हैं। तो आप बिल्कुल कर सकते हैं और कोई भी व्यक्ति वहां पर सिद्धि प्राप्त कर सकता है। और एक व्यक्ति ने प्रयास शुरू भी कर दिया, जैसे कि मैंने आपको बताया है। दूसरी जो बात है कि गुलफाम परी की, तो देखिए जो तंत्र साधनाएं होती हैं उनमें जो नियमावली होती है बहुत ही ज़्यादा कठिन होती है और जो नियमावली होती है वही साधना में सिद्धि भी दिलाती है। तो अगर आप ये नहीं कर सकते हैं तो फिर आपको जो एक तरीका होता है वो होता है साधना को उपासना बना लेना। तो साधना का मतलब होता है उस चीज को साध लेना, खींच लेना, पकड़ लेना, जकड़ लेना, अपने पास बुला लेना। लेकिन उपासना में होता है कि आप उसको बुला रहे हैं, उसकी पूजा उपासना कर रहे हैं, लगातार उसको ध्यान में ला रहे हैं, तो भी वो सिद्धि सिद्ध हो जाती है। लेकिन उपासना में कोई समय का प्रावधान नहीं होता है। तांत्रिक सिद्धियों में समय का प्रावधान सबसे बड़ी चीज है और लोग ज्यादातर शॉर्टकट की साधनाएं ढूंढते हैं। मैं पहले भी कह चुका हूं कि किसी भी साधना का कोई दिन निश्चित नहीं है। यह सिर्फ आपको किताबें बेचने के लिए या लोग यूं कहिए कि अपने अपने हिसाब से लोग आकर्षित हो जाए साधनाओं के प्रति, इसलिए वो ऐसा कहते हैं, लेकिन वास्तविकता इससे बिल्कुल अलग हटके है। किसी भी साधना के कोई दिन निश्चित नहीं होते हैं। सिर्फ और सिर्फ एक मानवीकरण किया गया है कि 40 दिन या 41 दिन या 21 दिन वहां तक बात आपकी पहुंच जाती है। यानी कि आप उतने दिन जब जाप करते हैं तो उस संख्या के जाप में उतने दिन तक जाप करने पर आपकी आवाज उस देवता तक पहुंच जाती है। लेकिन किसी तक आप, आपका कहते हैं ना कि अगर किसी को लेटर भेजना, अगर किसके डाकखाने तक आपका लेटर पहुंच गया लेकिन वो अपने डाकखाने से पत्र उठाना नहीं चाहता, डाकिया उसको देना नहीं चाहता, वो पत्र पढ़ना नहीं चाहता, तो ये अलग अलग बातें होती है, इसी वजह से सिद्धि नहीं मिलती। तो लोग सोचते हैं कि मैंने 40 दिन साधना की, 41 दिन साधना की, एक महीने साधना की और सिद्धि नहीं मिली, इसी वजह से ऐसा होता है। इसलिए समय को भूल जाइए और समय भूल करके जो साधनाओं में डूब कर साधना करना चाहता है उसको सिद्धि अवश्य ही मिलती है। लेकिन समय को कभी भी अपना टारगेट नहीं बनाना चाहिए कि इस समय में इतने समय में हो ही जाएगी। आज तक आप बिल्कुल बिल्कुल ये सच बात है कि किसी भी साधना का कोई नियम में ये कभी नहीं रहा कि उसको इतने दिन में सिद्धि मिल ही जाती है। सिर्फ और सिर्फ जो दिन होते हैं उसका मतलब ये होता है कि आपकी आवाज उस देवता तक, उस देवी तक, उस परी या कोई भी तांत्रिक शक्ति है वहां तक आपकी आवाज पहुंच गई है। अब अगली बात आपने पूछी है कि क्या Ratipriya Yakshini ki sadhana भी लंबे समय तक किया जा सकता है? अगर कोई Ratipriya Yakshini को प्रत्यक्ष करना चाहता है तो हाँ बिल्कुल। और मेरे हिसाब से एक साधक थे, उन्होंने मेरे से बात की थी काफी पहले ईमेल में, उन्होंने Ratipriya Yakshini ki sadhana की थी और शायद उसके पूरे उनको अच्छे खासे अनुभव हुए हैं और वो काफी लंबे समय तक उन्होंने Ratipriya Yakshini ki sadhana की थी। तो उनके अनुभव बहुत अच्छे थे। तो उन्होंने कहा कि मैं आपको बता नहीं सकता हूँ, लेकिन मैंने Ratipriya Yakshini को बहुत ही ज्यादा उसकी उपासना की है और उसके साथ मेरे संबंध भी बहुत ही ज्यादा मधुर रहे हैं। इसी तरह यक्षिणियों में भी ये सौम्य, बहुत ही सौम्य यक्षिणी है रतिप्रिया। तो जैसा जैसे जिसका नाम होता है वैसे उसका स्वभाव भी होता है। तो रति प्रिय, रति का मतलब होता है कामदेव की पत्नी, या यूं कहिए कि काम प्रिया, या यूं कहिए कि उसे प्रेम पसंद है, उसे जो है वासना पसंद है, तो वो आपके साथ प्रेम और वासना के संबंध अवश्य ही रखेगी और आपको वो देने की अवश्य ही कोशिश करेगी। तो इसकी साधना करके आप सारे वो सुख जो है, भौतिक सुख जो होते हैं वो प्राप्त कर सकते हैं। तो समय की मैंने कहा कि इसमें बाध्यता नहीं है, आज जितना समय आप लेना चाहे ले सकते हैं और लगातार जाप करते रहिए।
अब अगली बात आपने पूछी कि कामदेव के मंत्र से किसी भी अप्सरा को आकर्षित करना हो तो क्या कामदेव जी का जो मूल मंत्र है क्लीम कामदेवाय नमः का जाप कर रहे हो तो क्या उससे जो है कर लेना चाहिए और कितनी संख्या में जाप करना होगा? देखिए, आकर्षित करना, वश में करना दोनों अलग अलग बातें हैं। सबसे पहले तो आपको ये बात समझनी होगी, किसी को आकर्षित कर लेने का मतलब ये नहीं कि आपने उसको वश में भी कर लिया। जैसे कोई ताजमहल देखने गया और ताजमहल से आकर्षित हो गया तो क्या उसका ताजमहल पर अधिकार हो गया, या ताजमहल ने क्या मान लिया उसे कि हाँ तुम मेरे मालिक हो? नहीं। यहाँ पर यही चीज आपको समझनी होगी कि कामदेव मंत्र के द्वारा आप एक किसी अप्सरा को आकर्षित तो कर सकते हो उसकी जाप संख्या के हिसाब से, लेकिन वो आकर्षण होने में और उसके सिद्ध हो जाने में बहुत बड़ा अंतर है। आकर्षित होकर के वो आपके पास एक दो बार आ सकती है, हो सकता है एक दो बार आने को उसको मौका मिल जाए, लेकिन फिर वो गायब हो जाएगी और फिर आप ढूंढते रहेंगे उसे कि आखिर मुझे सिद्धि क्यों नहीं प्राप्त हो रही, कितना समय हो चुका है, मैं लगातार इसको पुकारता रहता हूँ लेकिन ये सिद्धि मुझे नहीं मिल रही है। तो इसीलिए आप समझ लीजिए बात को कि आप ये जप संख्या की जो संख्या है इसको आप कामदेव को सिद्ध करने के लिए तो ये जप संख्याएं कर सकते हैं, और अगर आप इसका जो है ये बारह लाख जाप करते हैं तो कामदेव की सिद्धि आपको हो जाएगी और कामदेव की सिद्धि से आपको बहुत सारे फायदे होंगे, वशीकरण वगैरह की शक्ति आपको प्राप्त होंगी और आपके जीवन में काम सुख की भी कभी कोई कमी नहीं होगी, जैसा कि कामदेव का स्वभाव ही है। लेकिन अब रही बात किसी को आकर्षित करने, किसी पवित्र स्त्री को सिद्ध करते हैं या यूं कहिए कि किसी पवित्र स्त्री के प्रति इस तरह की भावना रखते हैं तो फिर आपकी सिद्धि चली जा सकती है। तो इस बात का भी ध्यान रखें ये कभी जो देवताओं के मंत्र होते हैं उनको कभी भी किसी सात्विक स्त्री या सात्विक देवी या किसी ऐसे शक्ति के प्रति नहीं जपना चाहिए जिसकी वजह से आपको बहुत बड़ा नुकसान होने पाए हो जाए। कामदेव इस बात को भुगत भी चुके हैं, तो इसीलिए कामदेव की शक्ति का प्रयोग बहुत ही सोच समझ के आपको करना चाहिए और आकर्षित करने के लिए आप निश्चित रूप से आकर्षित कर सकते हैं, लेकिन आकर्षण में और वशीकरण में अंतर होता है। यही मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि किसी भी साधना में आकर्षित कर लेने में और वशीकृत कर लेने में दोनों में बहुत बड़ा अंतर है। वश में कर लेना माने होता है कि उस पर अपना काबू चलाना, आपकी इच्छा अनुसार उसकी स्थिति हो जाना, और आकर्षित करने का मतलब होता है कि उससे आपका प्रेम हो जाना, या वो आपके पास आए या कभी आने की कोशिश करेगी तो वो प्रेम से ही आएगी, वो क्रोध से नहीं आएगी या गुस्से से नहीं आएगी। लेकिन वशीकरण में हो सकता है वो क्रोध और गुस्से से आए, लेकिन उसे मजबूर में आपकी बातों को मानना पड़ेगा। आकर्षण में वो आपसे प्रेम से संबंध से जुड़ी हुई आएगी, लेकिन वो क्योंकि अपने लोक के नियम बंधनों से बंधी हुई है तो हो सकता है एक बार आए और उसके बाद चली जाए और फिर दोबारा कभी ना आए। तो अलग-अलग परिस्थितियां हैं और अलग-अलग बातें हैं, सभी चीजों को समझ करके ये सारी चीजें की जानी चाहिए, तभी आगे साधनाओं में सफलता मिलती है। तो ये थे आज इनके चार प्रश्न, आप लोगों को जरूर पसंद आए होंगे। तो अगर कोई इस तरह की कोई भी और समस्या है तो निश्चित रूप से आप पूछ सकते हैं।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।